आपने बर्ड्स को देखा होगा, वो अपना घोंसला कैसे बनाती हैं। वो क्या करते हैं कि जो अलग-अलग स्टिक्स होते हैं, ट्विक्स होते हैं, उनकी लेयर्स का यूज़ करके लेयरिंग लेयरिंग करके जो है अपना घोंसला बना लेती हैं। तो इसी को क्या कहते हैं, Additive Manufacturing कहते हैं। यहाँ पे क्या होता है कि जो manufacturing किया जाता है प्रोडक्ट को, उनको लेयर बाय लेयर डेवलप करके जो है प्रोडक्ट को मैन्युफैक्चर किया जाता है। सपोज़ करिए कि आपको एक स्क्रू बनाना है, तो स्क्रू बनाने के लिए आप क्या करेंगे कि आप जो है एक मेटल का ब्लॉक लेंगे, क्लियर। मेटल का ब्लॉक लेंगे, फिर उसके बाद एक टूल्स और टेक्नोलॉजी जो भी यूज़ होती है, मशीनरी जो यूज़ होती है, उसका यूज़ करके इस मेटल को, जो मेटल का ब्लॉक है उसको कट करके जो है आप क्या करेंगे, एक स्क्रू बना लेंगे, क्लियर। तो ये एक manufacturing प्रोसेस हो गया कि आपने क्या किया कि मेटल का रॉ मटेरियल लिया और उसको जो है आपने मशीन का यूज़ करके उसको कट करके आपने स्क्रू बना लिया। लेकिन यहीं पर दूसरा तरीका क्या हो सकता है कि आप जो है छोटे छोटे पार्ट को बनाकर उसको बाद उसको ऐड कर दीजिए, तो वही चीज़ Additive Manufacturing कहलाती है। यहाँ पे क्या होता है कि आप शुरुआत में कुछ मत करिए, आप जो है पहले उसका एक थ्री डी इमेज बना लीजिए या फिर जैसा आप बनाना चाहते हैं उसका एक जो है आप इमेज नक्शा तैयार कर लीजिए, क्लियर। फिर उसके बाद उसके हर एक पार्ट को, छोटे-छोटे पार्ट को तैयार करिए, उसके बाद सबको ऐड कर दीजिए, तो ये Additive Manufacturing कहलाता है। तो आप एक एग्जाम्पल से समझिए। सपोज करिए कि आपको जो है ये जो स्ट्रक्चर आप देख रहे हैं सामने, आपको ये चीज़ आपको बनानी है, चेस का है, सपोज करिए कि चेस का जो हाथी होता है वो आपको जो है बनाना है। तो आपने क्या किया, पहले एक थ्री डी ज्योमेट्री मॉडल यानी कि सी ई डी कहते हैं इसको, तो आपने कंप्यूटर एडेड डिज़ाइन जो है आपने उसको तैयार कर लिया, क्लियर, जैसा आपको चाहिए। अब क्या है, अब आप जो है उसको छोटे-छोटे पहले बेस उसका बनाएंगे, फिर धीरे-धीरे बेस के ऊपर वाला लेयर बनाएंगे, फिर उसके ऊपर वाला लेयर बनाएंगे, फिर उसके ऊपर वाला लेयर, और फिर फाइनली जो टॉप लेयर है उसको आप डेवलप करते हैं। तो यही जो स्टेप होता है manufacturing का, जो ये प्रोसेस होता है, इसी को क्या कहते हैं, Additive Manufacturing. Additive यानी कि एक एक लेयर करके जो है आप ऐड करके अपना पूरा प्रोडक्ट बना रहे हैं, तो ये Additive Manufacturing होता है। इससे क्या होता है कि वेस्टेज कम होता है। जो सब्सट्रैक्टिव manufacturing आपने पढ़ा, जो पहले स्क्रू बनाने वाला आपने प्रोसेस पढ़ा कि पूरा का पूरा मेटल बॉक्स ले लिया, उसको काट छाट करके फिर आपने स्क्रू बना लिया, तो उसमें वेस्टेज ज़्यादा होता था। लेकिन Additive Manufacturing में क्या है कि आप छोटा छोटा लेयर, जो जो लेयर चाहिए वो बना के फिर उसको ऐड कर दे रहे हैं, तो वो चीज़ क्या हो जाती है, वहाँ पर वेस्टेज कम होती है, क्लियर। तो Additive Manufacturing क्या हो गया, Additive manufacturing process use to build up a component in layers by depositing materials with the help of a three D design data. तो यहाँ पे क्या हो रहा है कि पहले आपने एक थ्री डी डिजाइन डेटा तैयार कर लिया, सी ए डी तैयार कर लिया, उसके बाद फिर जो है आप क्या कर रहे हो, डिफरेंट डिफरेंट कंपोनेंट्स को प्रिपेयर कर रहे हो लेयर बाय लेयर, क्लियर। तो यही चीज़ Additive Manufacturing है। Process of joining materials to make object from three D model data usually layer upon layer. तो यही चीज़ Additive Manufacturing कहलाती है, क्लियर। तो यहाँ पे क्या हो रहा है कि आप जो है ऑब्जेक्ट बना रहे हो कैसे, one layer at a time, फिर दूसरा लेयर एट ए टाइम, फिर तीसरा लेयर एट ए टाइम, फिर कंप्लीट ऑब्जेक्ट आप जो है उसको ज्वाइन करके बना लेते हैं। तो यहाँ पे क्या होता है कि जैसे लाइटिंग हो गया, लाइटिंग के जो इक्विपमेंट्स होते हैं, ट्रांसपोर्टेशन में, ऑटोमोटिव पार्ट्स हो गए, कंज्यूमर इलेक्ट्रॉनिक्स में, इन सब चीज़ों में Additive Manufacturing टेक्निक का यूज़ किया जाता है। तो इसको हम थ्री डी printing, rapid prototyping या फिर फ्री फॉर्म फैब्रिकेशन भी कहते हैं। क्लियर? तो यहाँ पे ओवरऑल कॉन्सेप्ट इसका यही है कि यहाँ पे आप क्या कर रहे हो कि लेयर बाय लेयर जो है आप किसी कोई ऑब्जेक्ट बनाना है तो उसके डिफरेंट डिफरेंट लेयर्स बनते हैं, तो डिफरेंट डिफरेंट लेयर्स को बना के फिर उसके बाद जो है आप कंप्लीट ऑब्जेक्ट को क्रिएट करते हैं। तो that is additive manufacturing, यानी ऐड करते चले जा रहे हैं। क्लियर? सब्ट्रैक्टिव में क्या हुआ, एक बड़ा सा मेटल बॉक्स लिया, उसको काटते काटते छाटते काटते छाटते फिर आप जो है फाइनल ऑब्जेक्ट पे पहुंचते हो, तो वो चीज़ सब्ट्रैक्टिव Manufacturing होती है। Additive Manufacturing में आप ऐड करते चले जा रहे हो, एक एक लेयर बना लिए, उस सारे लेयर को ऐड कर दिया तो आपका पूरा प्रोडक्ट बन जाता है। जैसे कि आप कार में देखते हैं, मैंने कार की Manufacturing होती है तो क्या होता है वहाँ पे कि क्या क्या कार पूरा एक मेटल बॉक्स उठाया उससे कार बन जाता है? नहीं, हैंडल अलग से बनता है, टायर अलग से बनता है, उसके ब्रेक्स अलग से बन रहे हैं, इंजन अलग बन रहे हैं, उसका ढांचा अलग बन रहा है, तो ये Additive Manufacturing ही कहलाता है। क्लियर? अब बात कर लें कि इसकी Advantages क्या हैं। तो Additive Manufacturing के Advantages बहुत हैं, जैसे रेयर शेप मेकिंग एबिलिटी। अब Additive Manufacturing में क्या हो गया कि आपने पहले एक थ्री डी डिज़ाइन तैयार कर लिया, अब जो है आप कोई सा भी शेप जो है उससे डेवलप कर सकते हैं। नॉर्मली जो सब्ट्रैक्टिव Manufacturing है, ट्रेडिशनल Manufacturing है, उसमें आप अलग अलग शेप जो है नहीं बना सकते हैं, उससे मशीन है, मशीन के हिसाब से जो भी बनता है वही बन पाएगा। लेकिन Additive Manufacturing का यूज़ करके आप कोई सा भी शेप डिज़ाइन तैयार कर सकते हैं। अलाउ फॉर ग्रेटर कस्टमाइजेशन, यहाँ पे कस्टमर को जैसा प्रोडक्ट चाहिए उसके अकॉर्डिंग उसको बना के दे सकते हैं। क्यों? क्योंकि यहाँ पे लेयर बाई लेयर जो है आप प्रोडक्ट को तैयार करते हैं, तो उसको जैसा लेयर चाहिए वो लेयर आप डेवलप करके उसको दे सकते हैं। तो कस्टमाइजेशन यहाँ पे जो है आप जो है कस्टमर को प्रोवाइड किया जा सकता है। इनकरेज इनोवेशन, यहाँ पे क्या है कि जब Additive Manufacturing होगी तो बहुत सारे डिज़ाइन आप जो है यहाँ पे तैयार कर सकते हैं, तो इनोवेशन को भी जो है ये मोटिवेट करेगा, इनोवेशन भी यहाँ पे होंगे। लेस वेस्टेज, यहाँ पे बट ऑब्वियस बात है कि यहाँ क्या होगा, वेस्टेज कम होगा, यानी कि जो लेयर बाई लेयर तैयार कर रहे हैं तो यहाँ पे जो है वेस्टेज आपका ज़्यादा नहीं होगा। लाइट वेट स्ट्रक्चर, ये जो प्रोडक्ट बनते हैं, इनसे जो ऑब्जेक्ट बनते हैं वो लाइट वेट हल्के होते हैं। बात करें डिसएडवांटेज की तो स्लो बिल्ड रेट, यानी कि यहाँ पे क्या है कि जो बनने का टाइम है वो थोड़ा सा कम होता है। क्यों? क्योंकि भाई लेयर बाई लेयर आप बना रहे हो तो कहीं ना कहीं टाइम थोड़ा सा कंज्यूमिंग होता है। हाई प्रोडक्शन कॉस्ट, यहाँ पे प्रोडक्शन कॉस्ट क्या होती है, ज़्यादा होती है। Considerable effort required for application design, यानी कि उस डिजाइन को अप्लाई करने के लिए जो है एफर्ट यहाँ पे ज़्यादा लगता है। और डिसकंटिन्यूअस प्रोडक्शन प्रोसेस, यहाँ पे प्रोडक्शन प्रोसेस क्या है वो डिसकंटिन्यूअस होता है, यानी कि भाई एक लेयर बनाया फिर दूसरा लेयर बनाओगे फिर तीसरा लेयर बनाओगे, तो अलग अलग स्टेप में जो है यहाँ पे प्रोडक्शन प्रोसेस चल रहा होता है, तो कंटिन्यूअस प्रोसेस नहीं होता है, तो डिसकंटिन्यूअस प्रोसेस होता है। तो ये डिसएडवांटेज है छोटे मोटे। उसके बाद बात कर लें कि इसका इंपैक्ट क्या है Manufacturing, Additive Manufacturing का supply chain management में। तो सबसे इंपॉर्टेंट कि will be cost effective and will reduce the lead time of supply chain, यानी कि लीड टाइम का, का मतलब क्या होता है यहाँ पे देखिए, लीड टाइम मतलब कि जब कस्टमर ऑर्डर प्लेस करता है और जब कस्ट-, जो मैन्युफैक्चरर है वो प्रोडक्ट को डिलीवरी के लिए तैयार कर लेता है, तो उसके बीच में जो टाइम गैप होता है उसी को क्या कहते हैं, लीड टाइम कहते हैं। कस्टमर के ऑर्डर से कस्टमर को डिलीवरी की रेडी तक उस टाइम को क्या कहते हैं, लीड टाइम। तो यहाँ पे क्या है, Additive Manufacturing होगी तो लीड टाइम क्या होगा, कम होगा।
Will result in increased customer satisfaction as the product will be produced by mass customization and improved quality. तो बट ऑब्वियस बात है कि कस्टमर के अकॉर्डिंग जो है प्रोडक्ट तैयार होगा, तो जब कस्टमर के अकॉर्डिंग प्रोडक्ट तैयार होगा और अच्छी क्वालिटी का होगा तो कस्टमर क्या होगा, सेटिस्फाइड रहेगा, तो इस कस्टमर सेटिस्फैक्शन जो है इंक्रीज होगा। और last but not least will lead to flexibility in the manufacturing process which will enhance industrial efficiency. तो manufacturing प्रोसेस में भी क्या होगी, फ्लेक्सिबिलिटी आएगी और इससे क्या होगा, इंडस्ट्रियल एफिशिएंसी यानी कि इंडस्ट्रियल में जो काम होता है, manufacturing प्रोसेस होता है, उसकी क्षमता भी क्या होगी, बढ़ेगी। तो ये इसका इम्पैक्ट supply chain management पे कहीं ना कहीं इस चीज़ का additive manufacturing का पड़ता है। Wish you all the best, keep watching.